गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कक्षा नौ कृषि विज्ञान। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर खाद, मैन्योर। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि खाद क्या होता है। देखिए, खाद की परिभाषा क्या है कि वे सब पदार्थ जो भूमि में मिलाए जाने पर उसकी उर्वरता में सुधार करते हैं, यानी वो सब पदार्थ जो भूमि में मिलाए जाने पर उसकी उर्वरता में सुधार करते हैं, क्या कहलाते हैं? खाद कहलाते हैं। यानी सभी पदार्थ, वो सब पदार्थ जो भूमि में मिलाए जाने पर उसकी उर्वरता में सुधार करते हैं, खाद कहलाते हैं। अब देखिए, खादों का वर्गीकरण क्या है। देखो, निम्न वर्गीकरण किए गए हैं। सबसे पहले तो मैन्योर, जिसे खाद मैंने अभी बताया। अब इस वैज्ञानिक अगर दृष्टिकोण से देखें तो खाद में प्राकृतिक पदार्थ जैसे घास पात, पशु पक्षियों, पौधों का जो अपशिष्ट है, मलमूत्र है तथा अवशेष है, वो सम्मिलित है। इसमें पौधों के सभी आवश्यक तत्व कम या अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। इस वर्ग में कंपोस्ट, गोबर की खाद जिसे फार्म यार्ड मैन्योर बोलते हैं, F A R M farm, Y A R D yard और manure, M A N U R E manure. खलियाँ, आपकी खलियों के बारे में भी बताएंगे हम, एडिबल और नॉन एडिबल जो आपकी खलियाँ होती हैं वो, और जो खरी खाद ग्रीन मैन्योर, इसके बारे में बताएंगे। अब देखिए फर्टिलाइज़र, फर्टिलाइज़र क्या होते हैं? वे इन, इन पदार्थों में पौधों के आवश्यक पोषक तत्वों की अधिकता अधिक होती है। इनमें पौधे के एक से तीन तक ही आवश्यक तत्व पाए जाते हैं तथा कृत्रिम रूप से कारखानों में तैयार होते हैं ये, जैसे <clears throat> सॉरी यूरिया, डाई अमोनियम फास्फेट यानी DAP, super phosphate, NPK grade जैसे बारह बत्तीस सोलह ये ग्रेड है, ये अलग अलग ग्रेड आते हैं। म्यूरेट ऑफ पोटास, एमओपी जैसे बोलते हैं, ठीक है। अब सॉइल अमेंडमेंट्स भी एक कैटेगरी होती है जिन्हें भूमि संशोधक बोलते हैं। सॉइल अमेंडमेंट्स क्या होते हैं? वे पदार्थ जो भूमि के कुछ दोषों को दूर करके भूमि की दशा में सुधार कर फसल को उगाने की क्षमता, फसल उगाने की क्षमता में वृद्धि करते हैं। ये क्या कहलाते हैं? सॉइल अमेंडमेंट्स यानी भूमि संशोधक कहलाते हैं। अब भूमि संशोधक देखिए क्या क्या होते हैं, जैसे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, जैसे आपका ये चूना है, gypsum C S O four, pyrite है पी एस टू, और लकड़ी का बुरादा आदि। अब फिर आते हैं चौथी कैटेगरी बायो फर्टिलाइजर या बायो इनोकुलेंट्स, जिसे हम बोलते हैं जैव जैव उर्वरक या जीवाणु उर्वरक। यह फसल की उपज बढ़ाने के लिए सूक्ष्म जीवाणुओं को बीजोपचार यानी सीड ट्रीटमेंट के द्वारा भूमि में मिला दिया जाता है।
जो वायवीय नाइट्रोजन लगभग 78 परसेंट अथवा भूमि में उपस्थित अनुपलब्ध पोषकों को उपलब्ध पोषकों के रूप में बदलकर पौधों को उपलब्ध कराते हैं। यानी आपका अनसॉल्युबल फॉर्म में आपका क्या रहता है, जो आपका फिक्स्ड आपका फास्फोरस है, उसको ये पौधों को अवेलेबल कराते हैं, उसको मिनरलाइजेशन को कम करते हैं। अब क्या है, इस प्रकार की जीवित सामग्री को जैविक अथवा जीवाणु उर्वरक कहते हैं। तो ये क्या करते हैं, फसल की उपज बढ़ाने के लिए सूक्ष्म जीवाणुओं को सीड ट्रीटमेंट के द्वारा भूमि में मिला दिया जाता है, जो जो वायुवीय नाइट्रोजन लगभग अठहत्तर परसेंट अथवा भूमि में उपस्थित अनुपलब्ध पोषकों को उपलब्ध पोषकों के रूप में बदलकर पौधों को उपलब्ध कराते हैं। इस प्रकार के जीवित सामग्री के को जैविक अथवा जीवाणु उर्वरक कहते हैं। अब देखिए खादों द्वारा भूमि की उर्वरा शक्ति में सुधार कैसे होता है। भूमि में पौधों के विभिन्न पोषक तत्वों की मात्रा वृद्धि करके, जैसे नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, पोटास है अथवा अन्य किसी ऐसे पोषक तत्व के मिलाने पर जिसकी कि भूमि में कमी हो जाती है, भूमि की उर्वरकता में सुधार होता है। अब भूमि की भौतिक दशा सुधार करके, भूमि की भौतिक दिशा जो होती है उसमें उपस्थित जो भी आपकी कमी है, जो भी उसमें बुराई है को दूर हो जाने पर भूमि में उपस्थित पोषक तत्व पौधों को मिल जाते हैं। अब भूमि की जल धारण क्षमता में वृद्धि करके जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है सॉइल की, अब क्या है, पर्याप्त नमी मिलने पर ही पौधे भूमि में उपस्थित पोषक तत्वों का सुचारू रूप से उपयोग कर पाते हैं। जैविक खाद भूमि की जलधारण क्षमता को बढ़ा, भैया आप इसमें देखिए जैविक खाद मिला रहे हैं, कोई भी कंपोस्ट है, फार्म यार्ड मैन्योर है, ठीक है, तो उससे वाटर होल्डिंग कैपेसिटी सॉइल की क्या होगी, जो जल धारण क्षमता है वो बढ़ जाएगी। अब चौथा पॉइंट इसमें, भूमि में जैविक पदार्थों को पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध करके, पर्याप्त मात्रा में जैविक पदार्थ मिल जाने पर भूमि में उपस्थित जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, जिसे हम सूक्ष्म जीवाणु बोलते हैं, अब अपना कार्य भली भांति करने लगते हैं और भूमि की उर्वरा शक्ति में वृद्धि करते हैं। अब काइंड ऑफ मैन्योर, देखिए जो एक मैन्योर बताए थे खाद, ये भी विभिन्न प्रकार के होते हैं, तो मुख्यतः तीन वर्गों में इन्हें विभाजित किया जाता है। प्रथम वर्गीकरण क्या है, ऑर्गेनिक मैन्योर और इनऑर्गेनिक मैन्योर, दो प्रकार के होते हैं, कार्बनिक तथा अकार्बनिक खाद। कार्बनिक में क्या है, कार्बनिक खादों में वो सभी खादें सम्मिलित की जाती हैं जो पेड़ पौधों अथवा जीवधारियों से प्राप्त की जाती हैं, जैसे गोबर की खाद है, फार्म यार्ड मैन्योर बोलते हैं एफ I am, compost है, हरी खाद है जो ग्रीन मैन्योर, ढैंचा या आपकी जो ग्लिसरीडिया जो होती है उसको आप हरी अवस्था में ही खेत में जोत देते हैं तो वो हरी खाद हो गई, विष्ठा की खाद हो गई, खली हो गई, भेड़ बकरी की जो भी आपकी अपशिष्ट होते हैं उनके फीकल मटेरियल है और खलियाँ। अकार्बनिक तथा अजैविक खाद क्या है आपकी इनऑर्गेनिक मैन्योर्स, रासायनिक खादें।
रासायनिक खादें अकार्बनिक खादों में आती हैं। जितनी भी आपकी केमिकल ऑफ नेचर की होती हैं जिनमें कार्बन नहीं होता, वो सब अकार्बनिक खादों में आती हैं। इन्हें उर्वरक कहते हैं, फर्टिलाइजर्स कहते हैं। इन्हें कृत्रिम ढंग से कमर्शियल लेवल पे कारखानों में बनाया जाता है, जैसे यूरिया है, अमोनियम सल्फेट है, पोटेशियम सल्फेट है, सुपर फॉस्फेट डीएपी है, कैल्शियम है, अमोनियम नाइट्रेट है। ठीक है। अब दूसरा वर्गीकरण क्या है, इसमें भी दो प्रकार की खाद आती है। एक होती है जनरल मैन्योर, वह खाद जो कि पौधों के भोजन के लिए लगभग सभी आवश्यक तत्वों को प्रदान करती है। इनमें सभी सभी प्रमुख तत्व, सूक्ष्म तत्व पाए जाते हैं, जैसे गोबर की खाद, कंपोस्ट खाद, हरी खाद आदि। फिर होगी इसमें दूसरी कैटेगरी आ जाती है स्पेशल खाद। वे खाद जिनमें पौधों के भोजन के लिए कुछ ही तत्व मिल पाते हैं, इन खादों को खादों को उर्वरक कहते हैं, जैसे यूरिया, सुपर फॉस्फेट, डीएपी आदि। अब ये तीसरे प्रकार का वर्गीकरण है, इसमें भी दो खाते दो प्रकार की खाद आती है, कंप्लीट मैन्योर एंड इनकम्प्लीट। तो कंप्लीट इसको इन्होंने किसको कह दिया है, जो सभी आवश्यक, जो खाद सभी आवश्यक तत्वों की पूर्ति करेगी आपके प्लांट्स को, उसको कंप्लीट मैन्योर कर देते हैं, जैसे गोबर की खाद, कंपोस्ट है। ठीक है। इनकम्प्लीट कैसे है? इनकम्प्लीट मैन्योर कौन सी होगी, जो खादें पौधों की सभी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाती, बल्कि ये क्या करेंगी, एक, दो अथवा तीन तत्व ही पौधों को प्रदान करेगी। जैसे मान लीजिए या तो वो नाइट्रोजन दे रही है, या उससे आपको नाइट्रोजन या फास्फोरस ही मिल पा रहा है, या फिर उससे नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास ही मिल पा रहा है आपको, बाकी सूक्ष्म तत्व नहीं मिल पा रहे हैं किसी की सूक्ष्म मात्रा में भी, तो ये आपकी क्या है, इनकम्प्लीट मैन्योर। अब इन्हें क्या कह रहा है, इनमें सभी रासायनिक खादें आती हैं, जैसे urea, potassium sulphate, super phosphate आदि। अब पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक तत्व तथा और उनकी प्राप्ति के स्रोत। देखिए, पेड़ पौधों को अपनी वृद्धि और विकास के लिए किसकी आवश्यकता होती है, भोजन की आवश्यकता होती है। अब पौधों का भोजन विभिन्न पोषक तत्वों से युक्त होता है, और ये भोजन कहाँ से प्राप्त करते हैं प्लांट्स हमारे, हवा, पानी तथा भूमि से प्राप्त करते हैं। भूमि से पौधे भोजन के आवश्यक तत्वों को घोल के रूप में ग्रहण करते हैं। पौधों को अपने पोषण के लिए 16 पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। इन पोषक तत्वों की आपूर्ति के बिना पौधे अपनी वृद्धि और विकास आवश्यकता जो आवश्यकताएं हैं को आ, बिना पौधा अपनी वृद्धि और विकास जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट फेजेस है उनको पूर्ण नहीं कर पाएगा। ठीक है, इसलिए ये तत्व आवश्यक तत्व कहलाते हैं। अब 16 तत्वों के अतिरिक्त चार तत्व पौधों के लिए लाभदायक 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 प्रभाव डालते हैं।
वैज्ञानिक आर नोन ने तत्वों की अनिवार्यता की कसौटी क्राइटेरिया ऑफ एसेंशियलिटी के निम्नलिखित मानदंड दिए हैं। जैसे पहला, आवश्यक तत्वों के अभाव में, देखो ये हमेशा याद रखिएगा क्राइटेरिया ऑफ एसेंशियलिटी ये बहुत आता है एग्जाम में, हर जगह पूछा जाएगा। आप कृषि के छात्र हैं तो ये हर जगह आपसे पूछा जाएगा क्राइटेरिया ऑफ एसेंशियलिटी, ठीक है। तो इसके क्राइटेरिया ऑफ एसेंशियलिटी में उन्होंने क्या कहा था, और ये इसी क्रम में होते हैं और इसी में लिखे जाते हैं, आप चेंज मत करिएगा इसको। पहला क्या कहा था कि आवश्यक तत्वों के अभाव में पौधे अपना जीवन चक्र पूरा नहीं कर सकते। इन्होंने पहली बात ये कहा था क्राइटेरिया में। पहला क्राइटेरिया क्या गया था आर आर्नन आर्नन ने कि आवश्यक तत्वों के अभाव में पौधे अपना जीवन चक्र पूर्ण नहीं कर पाते। दूसरा क्या कहा था क्राइटेरिया इन्होंने, किसी विशेष आवश्यक तत्व की कमी को केवल उसी तत्व को प्रदान करके दूर किया जा सकता है, अर्थात एक एक आवश्यक तत्व की कमी दूसरे तत्व से पूरी नहीं की जा सकती। यह दूसरा क्राइटेरिया था। और तीसरा क्राइटेरिया उन्होंने क्या दिया था कि आवश्यक तत्व प्रत्यक्ष रूप से पौधों के भोजन में या उपापचय क्रियाओं मेटाबॉलिज्म में भाग लेते हैं, ठीक है। तो ये तीन क्राइटेरिया एज सच आप याद रखिएगा, ये कभी भी पूछे जाए तो क्राइटेरिया ऑफ एसेंशियलिटी, अनिवार्यता की कसौटी, आप यही लिखिएगा। अब पौधों की वृद्धि के लिए मुख्य तत्व तथा उनके विभिन्न स्रोत देखिए, तो ये एक तालिका है, इसमें पौधों के क्या है, वृद्धि के लिए आवश्यक पोषक तत्व हैं, जो कि हवा पानी से देखिए सी एच ओ मिल जाता है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। अब प्राइमरी और सेकेंडरी कौन कौन से तत्व होते हैं? एन पी के जो है आपका नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश को प्राथमिक न्यूट्रिएंट बोलते हैं, प्राइमरी न्यूट्रिएंट बोलते हैं। सेकेंडरी कौन से कहलाते हैं? कामक से, यानी कैल्शियम एम जी से, मैग्नीशियम और से से सल्फर, स एस से सल्फर। अब सूक्ष्म मात्रा में देखिए कि वे तत्व जिनकी सूक्ष्म मात्रा में आवश्यकता होती है, ये क्या सूक्ष्म या विरल तत्व कहलाते हैं। इसमें क्या है, आयरन है, manganese, zinc, boron, copper, molybdenum, ठीक है। अब क्लोरीन है, कोबाल्ट, सोडियम है, वेनेडियम है और सिलिकॉन है, ठीक है। तो ये हमारे आवश्यक तत्व हैं जो वृद्धि के लिए, पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक है। अब मैंने आपको ये टेबल के माध्यम से बताया है। ये कुछ इम्पोर्टेंट आपके तत्व हैं कि जिनके, जिनसे क्या-क्या प्रभाव होता है। जैसे आपका नाइट्रोजन देखिए, नाइट्रोजन प्रोटीन तथा प्रोटोप्लाज्म का प्रमुख अवयव होने के कारण पौधों की वृद्धि के लिए अत्यंत आवश्यक है। पौधे मृदा से नाइट्रोजन को अमोनियम तथा नाइट्रेट के रूप में लेते हैं। अब इसके क्या प्रमुख कार्य हैं? क्लोरोफिल प्रकाश संश्लेषण के लिए अति आवश्यक है। पौधों के पूर्ण वनस्पति विकास में सहायक है नाइट्रोजन।
नाइट्रोजन से क्या है, पत्तियों वाली फ़सलें अधिक गुणकारी होती हैं, पत्तियाँ स्वस्थ और गहरे रंग की होती है, अनाज के दाने और फल बड़े आकार के अधिक मात्रा में होते हैं। फास्फोरस देखिए, पौधों में फास्फोरस की रेंज क्या है, पॉइंट टू से पॉइंट एट परसेंट तक होती है। अब इसके क्या क्या कार्य हैं, जड़ों में फैलाव और पौधे को मजबूती प्रदान करना, दलहनी फ़सलों में ग्रंथियों को बढ़ाना, छोटे और तेज़ी से बढ़ने वाले पौधों के लिए विशेष उपयोगी, अधिक किल्लों का फूटना एवं मज़बूत डंठल में डेवलप करता है, फलदार और फली फूली फ़सल, प्रकाश संश्लेषण में सहायक, ठीक है। ये पोटेशियम के दिए गए हैं, देखिए। अब ये यह पौधों को यह तत्व भूमि से मिलता है। भूमि में यह तत्व जैविक पदार्थों तथा खनिज लवणों से मिलता है। किसान इस तत्व की पूर्ति के लिए क्या डालते हैं, केसीएल डालते हैं, पोटेशियम क्लोराइड और potassium sulphate K two S O four खाद के रूप में डालते हैं। इस तत्व का पौधों में पर्णहरित स्टार्च तथा शक्कर बनाने में विशेष योगदान है। तो ये याद रखिएगा, पर्णहरित और स्टार्च और शक्कर बनाने में विशेष योगदान है। मुख्य कार्य क्या क्या है, जड़ों को मजबूती प्रदान करना, सूखे से बचाना, पौधों में पानी की कमी को पूरा करना, भोजन निर्माण में सहायता करना, प्रोटीन को बढ़ाना, पौधों को बीमारियों के प्रति सहनशीलता प्रदान करना, इसको याद रखिएगा, ये इसका इम्पोर्टेंट काम है। पौधों को गिरने से बचाना, पौधों में शक्ति प्रदान करना, भूसे में चमक लाना। अब सेकेंडरी तत्व है, देखिए कैल्शियम, इसके कुछ कार्य हैं, मैग्नीशियम, सल्फर, ये माइक्रो तत्व क्या है, इनके ये कार्य हैं इसमें, क्लोरीन और जिंक। अब देखिए बात करेंगे हम ऑर्गेनिक मैन्योर्स की।